Hello dear friends, welcome back to channel JS commerce classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आइडल के जो एडमिशन डेट थी वो फिर से क्या हो चुकी है, एक्सटेंड हो चुकी है। इसके पहले हम लोग ने जो वीडियो अपलोड किए तो उसमें भी हम लोग ने बताया था कि आपको अच्छा खासा टाइम दिया जाएगा। क्या ये लास्ट राउंड होगा आइडल का, वो भी हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को टिल एंड तक देखें ताकि आपको समझ में आएगा कि भाई आपको एडमिशन की लास्ट डेट क्या है और एडमिशन कैसे करना है। ईच एंड एवरीथिंग हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। प्लस जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी आइडल के थे, जैसे जो फर्स्ट ईयर में थे, सेकेंड ईयर में थे, तो उनका भी एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ क्या, रिजल्ट तो आया नहीं, तो क्या एडमिशन ले सकते हैं क्या, ईच एंड एवरीथिंग हम लोग क्या करने वाले, डिस्कस करने वाले। वीडियो को शुरू करूँ उसके पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट बता दूँ। अगर आप आइडल के स्टूडेंट्स हैं तो dear friends and students channel को सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज आने वाले टाइम पे जो भी अपडेट है आइडल की, जो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आता है, हम डायरेक्टली आपको टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर देंगे। तो ये आप लोगों के लिए बेनिफिट रहेगा, आपको कुछ कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपको चैनल पे ज्वाइंट हो जाना है। टेलीग्राम की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आता है तो मैं उसका वीडियो अपलोड कर दूंगा, और अगर नॉर्मल अगर रहा कि भाई एक ही एक ही क्लास के लिए कुछ अपडेट है तो मैं क्या कर दूंगा, डायरेक्टली आपको चैनल के चैनल पे अपलोड कर दूंगा। तो ये आप लोगों के लिए हर जगह से बेनिफिट है। चलो शुरुआत करते हैं। क्या ये लास्ट राउंड होगा? नहीं, बिकॉज देखते हैं क्या लिखा हुआ है। Notification for date of online admission 2023 and 24। Exam भी ऑनलाइन हो गए क्या? नहीं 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 बाबा, रुकिए। क्या आप यही सोच के एडमिशन ले रहे हो आइडल में एग्ज़ाम भी ऑनलाइन हो गए? नहीं, एग्ज़ाम आपकी टोटली ऑफलाइन हो गई। First year BA, BCom, BSc, ठीक है, MA part one, part one, मतलब ये सारे पार्ट वन हो गया। मतलब जो फ्रेशर है, जो पहली बार मतलब एडमिशन ले रहे होंगे, वो स्टूडेंट्स के लिए फर्स्ट अगस्त से लेके फोर्टीन अगस्त लास्ट है। लेकिन अब आप लोगों के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ लेट फाइन है। भाई आपको दो से तीन मौके दिए गए थे, पूरा जून पूरा जुलाई, लेकिन आप लोगों ने एडमिशन नहीं लिए, तो अब क्या होगा, आइडल यूनिवर्सिटी आपसे लेट फाइन चार्ज करेगा। डन एवरीवन। कोर्सेज कोर्सेज होते हैं, सारे कोर्सेज दिए हुए। अब यहाँ ध्यान देना, जो ऑलरेडी स्टूडेंट्स मतलब जो अभी जस्ट एग्जाम दिए होंगे, क्या उनका भी एडमिशन स्टार्ट हुआ? प्लीज़ ज़रा ध्यान से सुनिए, अदरवाइज आपको कंफ्यूजन क्रिएट होगा और आप क्या करोगे, कमेंट कुछ और ही लिखोगे। समझो जरा, second and third year of BA के एडमिशन प्रोसेस का देखो। Second year BCom, third year BCom, accountancy finance मतलब बैफ हो गया, और IT and BSc computer science. Admission are open to student of affiliated college of Mumbai, मतलब जो ऑलरेडी मुंबई यूनिवर्सिटी के कॉलेज में पढ़ते थे, लेकिन वो स्टूडेंट्स क्या चाहते हैं, अब एडमिशन लेना चाहते हैं सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर में।
Other than Mumbai University students and annual pattern of IDOL, अगर आइडल के कोई एनुअल पैटर्न थे उन लोगों के लिए हुए हैं। समझ में आ गया है। फर्स्ट अगस्त से लेके फिफ्टीन विदाउट लेट फीस तक कि इन लोगों का एडमिशन अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है, इसके लिए लेट फाइन नहीं रहेगा। आगे एम ए पार्ट टू, ठीक है, पार्ट टू के सारे एडमिशन और ओपन वही win including student who have appeared for the part one examination respective program they can provisional admission. अच्छा, प्रोविजनल, आपका रिजल्ट नहीं आया लेकिन आप एडमिशन ले सकते हो, इसको बोलते हैं प्रोविजनल एडमिशन। क्या बोलते हैं? प्रोविजनल। लेकिन एफ आई और एस वाई के स्टूडेंट्स नहीं लेंगे, मतलब जिसका अभी सेकेंड सेमेस्टर का एग्जाम हुआ है वो स्टूडेंट्स नहीं ले सकता है, जिसका फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम हुआ है आइडल के स्टूडेंट्स से आप एडमिशन नहीं ले सकते हो, आपका रिजल्ट के बाद में ही होगा। सर यहाँ लिखा तो है, लिखा हुआ है, लेकिन जो एनुअल पैटर्न से थे इन लोगों के लिए था, दो क्लियरली लिखा हुआ है annual pattern of student of IDOL, semester का नहीं है, मतलब जिसका अभी सेकेंड सेमेस्टर हुआ है, फोर्थ सेमेस्टर हुआ है, अगर आप आइडल के स्टूडेंट हो तो आपका एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुआ है। आइडल थोड़ा समझदार हो चुका है, वो पता है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स फेल होगी, बिकॉज पढ़ाई तो करते नहीं है, सिर्फ डायरेक्टली एग्जाम देने जाओगे तो पढ़ाई नहीं करोगे तो एट द एंड रिजल्ट आपका फेल होने वाला है। आपको पढ़ाई करना है, कोई अच्छी क्लासेस ज्वाइन करना है, ऑनलाइन कोर्सेज बाय करना है, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, विदाउट पढ़ाई तो आप पास होगे नहीं। आगे देखो क्या क्या लिखा है, आप लोगों के लिए भी विदाउट लेट फाइन है, ठीक है। M M S and M M S and M C A first year online entrance exam, online entrance exam की लास्ट डेट क्या है, सेवेंथ अगस्त से। लिंक आपको यहाँ मिल रही है, यहाँ से आप क्या कर सकते हो, एंट्रेंस एग्जाम की फॉर्म भर सकते हो। Detail of online admission of a program, आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। Student are request to make a fresh registration, आपको यहाँ से फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है। ऑलरेडी इसके ऊपर मेरा वीडियो है, अगर नहीं देखे हो तो देख लेना, पूरा मैंने बताया हूँ। Student of IDOL academic year 2021, 2022, 2022 and 23 whose PNR is generated can use same for the admission. ये अगर साल में अगर आपने एडमिशन लिए हो तो आपका ऑलरेडी ना पीएनआर नंबर जनरेट है, उसी के बेस पे लेना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नोटिस, जरा ध्यान देखेंगे। There will be another round for the admission after the declaration of result. आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है semester second and semester fourth, जो अभी आपने एग्जाम दिए कब, जून में, ठीक है। मतलब F Y B com, F Y B A, S Y B A, S Y B com under graduate, और आपके रिजल्ट के बाद में आप लोगों के लिए स्पेशल राउंड होगा, वहाँ पर आपको एडमिशन लेना है।
Government scholarship is available for, ये ऑलरेडी इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया, प्लीज़ ज़रूर देखिए। Student of the first and the second year degree form from affiliated college University of Mumbai taking admission IDOL are informed that they should scan upload no objection. मतलब आपको एनओसी लगेगा, आपको अपने पर्टिकुलर कॉलेज से लेना पड़ेगा। एबीसी आईडी के ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया, ज़रूर देखिए आप लोग। द एकेडमिक ईयर पूरा मैंने बता चुका हूँ, ज़रा यहाँ ध्यान देंगे। Is decided prior 2017-18 under the 18-20 pattern 60% from the affiliated college are not allowed. देखो जिसका भी ये पैटर्न होगा ना, जो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में एडमिशन, लोग एडमिशन आइडल में नहीं ले सकते, बिकॉज अब वैसा सिस्टम पूरा बंद हो चुका है। ये तो जहाँ से आपको लेना है अपना बुक वीक वो कलेक्शन है। ओनली टेक्निकल क्यूरी आप लोग ये नंबर पे कॉल करेंगे, और पेमेंट का कुछ क्यूरी होता है यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। ऑलरेडी मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दिया हूँ आइडल स्टूडेंट्स। रिक्वेस्ट है आप हमारे चैनल पे जुड़िए, टेलीग्राम आपको ईच एंड एवरी अपडेट मिलती जाएगी, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और व्हाट्सअप पे भी हमारा ग्रुप है, वहाँ से भी आप क्या कर सकते हो, ऐड हो सकते हो। सो, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा होगा, और फॉर्म कैसे भरना है इसके ऊपर भी हम लोग ने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। सो प्लीज़ रिक्वेस्ट है वीडियो ज़रूर देखिए। Thank you so much, bye bye.